जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 1 दिसंबर 2021 के धनु राशिफल के बारे में और जानेंगे धनु राशि से संबंधित लोगों के ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा, इन परिवर्तन से आपके दैनिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। एक दिसंबर 2021 कृष्ण पक्ष का बुधवार का दिन होगा। द्वादशी तिथि रात ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी, फिर त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी। सौभाग्य योग रात आठ बजकर तैतालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद शोभन योग शुरू हो जाएगा। चित्रा नक्षत्र शाम छह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा, फिर स्वाति नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव वृश्चिक राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट तक कन्या राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद तुला राशि में गोचर कर जाएँगे। आज का राहुकाल का समय दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें और आज का अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं होगा। तो कोशिश करें इस दिन कोई शुभ अथवा मांगलिक कार्य ना करें। एक दिसंबर को द्विपुष्कर योग का निर्माण होगा, जो कि महत्वपूर्ण योग है। द्वादशी तिथि में चित्रा, मृगशिरा या घनिष्ठा नक्षत्र हो तो द्विपुष्कर योग बनता है और द्विपुष्कर योग में जिस कार्य को किया जाता है वह दोगुना फल देता है। इस योग का शुभाशुभ से कोई सीधा संबंध ना होकर उस दिन के आनंदादि योग के फल को द्विगुणित यानी दोगुना करने से होता है। इस योग में किए गए कार्यों में निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होती है और इस योग में धन लाभ होने से दोगुना फायदा होता है। मकान, वाहन, आभूषण या कोई कीमती वस्तु बनाने के लिए यह योग शुभ माना जाता है। इस योग में पूजा पाठ करना और धार्मिक यात्राएँ करना काफी फायदेमंद होता है। इस योग में बाहर से कर्ज लेने से बचना चाहिए और इस दौरान जमीन खरीदना या व्यापार से जुड़े बड़े सौदे करना भी उचित माना जाता है। और इस दिन धनु राशि के लोगों को थोड़ा सा संभल कर भी रहना होगा। कोई आपका अपना आज विश्वासघात कर सकता है, तो थोड़ा सतर्क रहना होगा और वाहन चलाते समय भी सावधानी रखनी होगी और अपने लक्ष्य को लगातार ध्यान में रखें। दिनचर्या में थोड़ा सा बदलाव लाएँ तो आपका जीवन बेहतर हो सकता है। आपको करियर में उन्नति के नए अवसर मिलेंगे। सार्थक कामों में लगाने के लिए अपनी ऊर्जा बचा कर रखें। वित्तीय मामलों को लेकर आप थोड़ा तनाव महसूस कर सकते हैं। आप अपने प्रेमी से किया हुआ वादा निभाने में असफल साबित हो सकते हैं।
लव पार्टनर के साथ धार्मिक स्थान की यात्रा करने के योग बनेंगे और प्रेम की बात दिल पर ले सकते हैं, जिसे आप बहुत दिनों से चाह रहे हैं, उससे मुलाकात होगी। जीवन साथी के साथ मधुर संबंध होंगे और स्वास्थ्य अच्छा होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।